एक बार की बात है, जादुई जंगल के बीचों बीच एक छोटा गिलहरी था जिसका नाम था ओलिवर। ओलिवर अपनी तेज चाल और तीव्र बुद्धि के लिए जाना जाता था, लेकिन उसमें एक कमी थी, वो बहुत लालची था। ओलिवर अक्सर अन्य जानवरों के घरों में जाकर उनका खाना चुरा लेता और उसे अपने बड़े बलूत के पेड़ में जमा कर लेता। एक उजली सुबह, जब ओलिवर बलूत की तलाश में था, उसे कुछ असाधारण मिला, एक सुनहरा बलूत। ये सूरज की रोशनी में चमकता और दमकता था। अपनी खोज से उत्साहित होकर ओलिवर ने सोचा, ये दुनिया का सबसे कीमती बलूत होगा, मुझे इसे सुरक्षित रखना होगा। उसने इसे अपने पेड़ के गहराई में छिपा दिया, अखरोट और बेरोन के ढेर के पीछे। सुनहरे बलूत की खबर जंगल में फैल गई और जल्द ही सभी जानवर इसे देखने के लिए इकट्ठा हो गए। उन्होंने इसकी सुंदरता की सराहना की और ओलिवर से पूछा कि क्या वे इस खजाने को साझा कर सकते हैं। लेकिन ओलिवर लालच से प्रेरित होकर मना कर दिया। यह मेरा है, मैंने इसे पाया है और मैं इसे हमेशा के लिए रखूंगा, उसने घोषणा की। दिन हफ्तों में बदल गए और ओलिवर ने बलूत की कड़ी निगरानी की। उसने भोजन की तलाश बंद कर दी और अपना सारा समय ये सुनिश्चित करने में बिताया कि कोई उसके खजाने के पास न आए। हालांकि कुछ अजीब होने लगा। जितना अधिक वह बलूत की रक्षा करता, उतना ही कम वह अपने अन्य भोजन का आनंद लेता। उसके साधारण बलूत, अखरोट और बेरी सड़ने लगे। एक शाम एक बूढ़ी समझदार उल्लू जिसका नाम एथेना था, ओलिवर के पास आई। तुम इस सुनहरे बलूत पर इतना क्यों केंद्रित हो, छोटे? उसने पूछा। यह मेरे पास सबसे कीमती चीज है। मैं इसे किसी और को नहीं दे सकता, ओलिवर ने जवाब दिया। एथेना ने सिर हिलाते हुए कहा, सच्चा खजाना कभी संजोया नहीं जाता। इसे साझा करने के लिए बनाया गया है। जो खुशी ये दूसरों को देती है, वो इसे और भी मूल्यवान बना सकती है। ओलिवर संदेह में था, लेकिन उसने एथेना की सलाह मानने का निर्णय लिया। अगले दिन उसने सभी जंगल के जानवरों को एक भव्य दावत के लिए आमंत्रित किया। उसने अपना खाना साझा किया, जिसमें सुनहरा बलूत भी शामिल था, जिसे उसने एकता के प्रतीक के रूप में केंद्र में रखा। जानवर खुश और आभारी थे। उन्होंने गाने गाए, नृत्य किया और साथ में दावत का आनंद लिया। ओलिवर के आश्चर्य के लिए सुनहरे बलूत को साझा करने से उसे जितनी खुशी मिली, उतनी कभी नहीं मिली थी। उसने अपने दिल में एक गर्माहट महसूस की क्योंकि उसने देखा कि ये दूसरों को कितनी खुशी देता है। उस दिन से ओलिवर अपने लालच के लिए नहीं, बल्कि अपनी उदारता के लिए जाना जाने लगा। और इस तरह सुनहरा बलूत जादुई जंगल में एक किंवदंती बन गया, जिसने सभी को ये सिखाया कि सच्ची संपत्ति उसमें है जो हम साझा करते हैं, न कि उसमें जो हम संजोते हैं। कहानी की नैतिकता: साझा करना जीवन में लालच से अधिक खुशी और मूल्य लाता है। सच्ची संपत्ति उदारता और इससे दूसरों को मिलने वाली खुशी में होती है।